दोस्तों हमारी दुनिया में रोजाना लाखों करोडों अलग अलग घटनाए होती हैं चाहे वो प्रत्वी के जीवों की घटनाए हो या फिर कुदरत की कुछ गटनाएं तो ऐसी होती हैं जिनके बारे में हमें पता ही नहीं चल पाता लेकिन कुछ 1-2% गटनाएं ऐसी होती हैं जो कैमरे में रिकॉर्ड हो जाती हैं तो चलिए जानते हैं पृत्वी की कुछ ऐसी अनोखी गटनाओं के बारे में जो इससे पहले आपने कभी नहीं देखी होंगी So let's start Red Crab Migration एक साल पहले औस्ट्रेलिया के क्रिस्मस आइलेंड में कुछ ऐसी घटना घटी जो इससे पहले कभी किसी नहीं देखी थी हुआ ये कि आउस्ट्रेलिया में पाया जाने वाला Red Crab मतलब केकड़ा बारिस के मौसम में आइलेंड से समुन्दर के किनारे चले जाते हैं और फिर दो महीने बाद वापस आके फीमेल क्रेब अंडा देती है यही साइकल काफी सालों से चलती आ रही है लेकिन पिछले साल ऐसा नहीं हुआ दरसल पूरी फीमेल क्रेब ने अपने अंडे बीच पर ही दे दिये और दो हफ़तों के बाद जब वे क्रेब वापस अपने आईलेंड लोटे तो नजारा कुछ ऐसा था गौर्मेंट ने इनकी शुरक्षा को देखते हुए यहाँ पर गाडियों पर रोक लगा दी ताकि क्रेब्स को कोई नुकसान नहो लेकिन ऐसी खूपसूरत घटना इतिहास में पहली बार हुई थी न्यू आइलेंड फॉर्मेशन यह घटना आइसलेंड देश की है जब एक एक्टिक ज्वाला मुखी पानी के अंदर सक्री हो गया जिसकी वजह से समुंदर के अंदर से जमीन बाहर आ गई और 15 मीटर जमीन बन गई 1989 में जब पहली बार यह ज्वाला मुखी एक्टिव हुआ था और अब तक यह 30 से 40 बार एक्टिव हो चुका है जिसकी वजह से अब तक यहां 1.4 किलोमीटर स्क्वेर की जमीन बन चुकी है साइन्टिष्टों का कहना है कि आने वाले वक्त में यहां एक आइलेंड बन जाएगा जिसकी जमीन धीरे धीरे बढ़ रही है हालकि यहां पर अभी तक आम रागरिकों को जाने की आनुमती नहीं है यहां पर सिर्फ रिसर्चर्स ही अपनी रिसर्च के लिए आते जाते रहते हैं आइस डिस्क दोस्तों अब यह एक और कुदरती घटना है अमेरिका के वाशिंग्टन की जहां एक लेक में ठंड की दुनों में एक गोल परद वर्फ की बन जाती है जो दिखने में एकदम डिस्क की तरह ही है और लोग दूर दूर से इस डिस्क को देखने के लिए आते हैं इस डिस्क को अगर हम आसमान से देखेंगे तो ऐसा लगेगा कि चांद है या फिर कोई alien spaceship की तरह लगेगा researchers की research करने पर पता चला कि इस जगह का temperature डाउन होने पर ऐसा हो जाता है और इसके पीछे और कोई mystery नहीं है लेकिन ये कुदरत की सबसे बढ़िया और unique घटना है वैल केनो lightning दोस्तों जौला मुखी सक्री होना तो वैसे भी एक खतरनाक प्रक्रिया है और जहां जौला मुखी उत्पन होता है तो वहाँ से कई किलोमीटर दूर तक कोई नहीं रह सकता क्योंकि उससे आग लावे के साथ बहुत speed से produce होकर निकलती है और लावा के साथ साथ धूल गरम पदार्थ पिगला मैटर और जहरीले गैसे भी produce होती है और इनी सब चीजों के बाद उत्पन होती है जौला मुखी की बिजली जो आसमान से आती है और ये अब तक की record की गई सबसे खतरना घटना है scientist भी इस चीज में लगे हुए हैं कि आखिर ये क्यों और कैसे produce होती है I hope कि वो जल्दी पता कर लेंगे कि ऐसा क्यों है तो दोस्तों ये थी प्रत्वी की कुछ अनोखी घटना है जो घटित हुई आपको कौन सी पसंद आई आप हमें कमेंट करके जरूर बताना और अगर वीडियो आपको पसंद आई है तो इस वीडियो को लाइक और शेयर जरूर करें और अगर आभी तक आपने हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो चैनल को सब्सक्राइब कर बेल आइकन को भी जरूर दबा लें ताकि आपको हमारी हर वीडियो को नोटिफिकेशन सबसे पहले मिल जाए